हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करेंगे ऑल ओप्पो का password lock remove करने के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम लोग दो स्टेप बताने वाले हैं। पहला स्टेप, आपका फॉर्मेट डाटा को आप एनेबल कैसे कर सकते हैं और आप फुल फॉर्मेट कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में। दूसरा स्टेप, आपका फ़ोटो, डॉक्यूमेंट्स, कॉन्टैक्ट नंबर कुछ भी नहीं हटेगा, ओनली आपका password lock remove हो जाएगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग दो स्टेप करने वाले हैं। चलिए कौन सा हम लोग का स्टेप सक्सेसफुल होगा वो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। अगर आप ओप्पो का कोई भी स्मार्टफोन है आपके पास और password lock अगर आप लगा के भूल चुके हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। आपका दोनों स्टेप में से कोई भी स्टेप एक काम कर सकता है और आपका password lock remove हो सकता है। तो यहाँ पर आपको star hash eight double nine hash करके इंजीनियर मोड को पहले ओपन करना है। यहाँ पर इंजीनियर मोड ओपन होने के बाद कुछ सेटिंग्स करना है। जी हाँ दोस्तों, कुछ आपका सेटिंग्स मिलेगा, आपको सेटिंग्स करना है। उसके बाद आपको फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन एनेबल हो रहा है कि नहीं, इसके बारे में पहला स्टेप हम लोग लेकर चलेंगे। तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर वर्जन में सेलेक्ट करना है। सॉफ्टवेयर वर्जन में सेलेक्ट करने के बाद बहुत सारा आपका ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको चेक करना है आपका सॉफ्टवेयर वर्जन कितना है। जैसे कि यहाँ पर हम लोग के पास सॉफ्टवेयर वर्जन एंड्रॉइड टेन है, आपका हो सकता है एट हो सकता है, सेवन हो सकता है, नाइन हो सकता है, टेन हो सकता है, इलेवन हो सकता है, ट्वेल्व हो सकता है। तो आपका एंड्रॉइड वर्जन जितना रहता है उतना बार यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। चलिए जैसे हम लोग का टेन है तो हम लोग देख सकते हैं टेन बार सेलेक्ट किए हैं। अगर आपका नाइन है तो नाइन बार सेलेक्ट करना है। आपका एंड्रॉइड वर्जन जितना रहता है उतना बार आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। आप घर बैठे ही फ्री में बिना कंप्यूटर का password lock को रिमूव कर सकते हैं। चलिए न्यू अपडेट के साथ बता रहे दोस्तों, अप्रैल 2023 में, ठीक है। यहाँ पर आपको मिनिमल टेक्स्ट में क्लिक करना है, लास्ट वाला ऑप्शन में चले जाना है, अदर्स वाला ऑप्शन में। यहाँ पर आपको क्या करना है, फोर नंबर में डाटा वेस्ट वर्जन का एक ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ध्यान देना है, फोर नंबर में डाटा वेस्ट वर्जन का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सेवन टाइम सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम आपको सेवन टाइम सेलेक्ट करना है, ठीक है। चलिए सेलेक्ट करके आपको दिखाते हैं सेवन टाइम। तो यहाँ पर हम लोग सेवन टाइम सेलेक्ट कर चुके हैं, आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। दो स्टेप यहाँ पर हम लोग कंप्लीट किए। अब यहाँ पर दो सेटिंग्स करने के बाद आपको पूरी तरह से बैक आ जाना है। पहला यहाँ पर हम लोग स्टेप फॉर्मेट डाटा को एनेबल करने का यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि आप फॉर्मेट डाटा को एनेबल कैसे कर सकते हैं, कि हम लोग का फॉर्मेट डाटा ऑप्शन एनेबल हो रहा है कि नहीं। चलिए इस वीडियो को कंप्लीट आपको देखना है। हैंडसेट को पहले यहाँ पर हम लोग ऑफ करेंगे, हैंडसेट को ऑफ करेंगे और hard reset मोड में लेकर चलेंगे। तो यहाँ पर एक कमेंट आ रहा था दोस्तों हम लोग के पास, आपको हम बताएंगे। उससे पहले यहाँ पर आपका वॉल्यूम डाउन बटन एंड आपका जो ऑन ऑफ बटन है प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर जैसे हम लोग के पास ओप्पो का डिवाइस है तो वहाँ पर हम लोग का हो रहा क्या, जैसे हम यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो देख रहे हैं लेकिन hard reset मोड में लेकर जैसे जा रहा है तो ओनली वहाँ पर वाइप डाटा का ही ऑप्शन मिल रहा है और कुछ भी ऑप्शन शो नहीं कर रहा है और हम लोग का password lock remove नहीं हो रहा है। तो ये हम लोग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके लिए एक वीडियो बनाइए। तो आज हम लोग बात करेंगे दो स्टेप के बारे में। पहला स्टेप hard reset हम लोग का यहाँ पर होता है कि नहीं, ये आपको पहले यहाँ पर चेक कराएंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि आपका बिना डाटा लॉस के भी आपका स्मार्टफोन कुछ भी डॉक्यूमेंट्स नहीं हटेगा और आपका password lock को रिमूव कर सकते हैं। तो कौन सा आपका स्टेप काम करेगा, इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। दोनों में से कोई भी एक स्टेप आपका हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, बहुत सारा ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पर आपको करना क्या है, थ्री नंबर में वाइप डाटा का ऑप्शन आपको मिलेगा। पहले लैंग्वेज में सेलेक्ट कर देना है, उसके बाद यहाँ पर आपका पाँच से छः ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, वाइप डाटा में सेलेक्ट करना है। चलिए वाइप डाटा में सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको दिखाते हैं। सेलेक्ट किए तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग का फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन नहीं आया, please enter lockscreen password का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आपका वर्क नहीं करेगा। तो हम लोग का यहाँ पर जो पहला स्टेप था वो हम लोग का वर्क नहीं किया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम लोग का आपका भी हो सकता है यहाँ पर please enter lockscreen password का ऑप्शन आ जाता है तो आपका वर्क नहीं करेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आपका फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन आ जाता है या आपका कुछ वेरिफिकेशन कोड आ जाता है तो आपका वर्क कर सकता है। तो यहाँ पर आपको उस कोड को डायल कर देना है या फॉर्मेट का ऑप्शन आएगा तो फॉर्मेट वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करके आपका फ़ोन को फुल फॉर्मेट कर देना है। नहीं आता है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को सेकेंड स्टेप में आपको देखना है। चलिए अब यहाँ पर हम लोग सेकेंड स्टेप बताएंगे। उससे पहले यहाँ पर ऑनलाइन अपडेट के एक ऑप्शन मिलेगा, दो नंबर में देख सकते हैं। तो ऑनलाइन अपडेट में हम लोग सेलेक्ट करके देखते हैं कि हम लोग का वर्क करता है कि नहीं। चलिए यहाँ पर ऑनलाइन अपडेट में भी सेलेक्ट करके एक बार ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर भी सेम प्रोसेस दोस्तों, please enter lockscreen password, यहाँ पर भी हम लोग का ऑनलाइन अपडेट नहीं होगा। तो यहाँ पर भी हम लोग का वर्क नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं दोस्तों। फ़ोन को यहाँ पर हम लोग करेंगे रीबूट, रीबूट करेंगे फ़ोन को और दोबारा से हैंडसेट को ओपन करेंगे और होम पेज में लेकर चलेंगे। यहाँ पर दोस्तों हम लोग का पहला स्टेप वर्क नहीं किया, पहला स्टेप हम लोग का यहाँ पर कुछ भी वर्क नहीं किया, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, password lock लगा हुआ देख सकते हैं, सेकेंड स्टेप करेंगे और यहाँ पर आपको एक से दो कोड बताएंगे ऑफलाइन मोड का, उस कोड को यूज करके आपका password lock को रिमूव कर सकते हैं। वो भी कोई भी फ़ोटो, डॉक्यूमेंट्स, कॉन्टैक्ट नंबर कुछ भी नहीं हटेगा, आपका फ़ोन का कोई भी डाटा हटेगा नहीं, लेकिन आपका password lock remove हो जाएगा। कंप्लीट इस वीडियो को आपको देखना है, कहीं भी बीच में स्किप करते हैं तो हो सकता है आपका password lock remove नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस वीडियो को कंप्लीट आपको देखना है। चलिए यहाँ पर हम लोग न्यू अपडेट के साथ आपको दिखाएंगे अप्रैल दो हज़ार तेईस में कि आपका स्मार्टफोन को रिमूव कैसे कर सकते हैं।
तो यहाँ सबसे पहले कोड आपको देखना है और यहाँ पर आपको देखने के बाद सेम प्रोसेस आपको डायल करना है, ठीक है। कहीं भी बीच में आपको स्किप नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पर पहला कोड आपको हम दे रहे हैं दोस्तों, ऑफलाइन मोड का जो कोड बता रहे हैं, इस कोड को यहाँ पर आपको डायल कर लेना है। लेकिन दोस्तों जी ऑफलाइन मोड का यहाँ पर एक से दो कोड बताएंगे, दोनों कोड आपका सेम टाइम में वर्क करना चाहिए। उसके बाद जो ये कोड है ये अप्रैल 2023 तक ही काम करेगा। दूसरा मंथ अगर ये वीडियो बना रहे हैं आप तो आपका वर्क नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो कोड डायल किए है उसके बाद यहाँ पर फाइव टाइम लगातार आपको कॉलिंग करना है, ठीक है। आपको सिम इंसर्ट कर देना है, उसके बाद आपको लगातार फाइव टाइम ऑफलाइन मोड का कोड को यूज कर देना है। ये तो हम लोग का पहला कोड हो चुका है। सेकंड यहाँ पर एक और कोड यूज करना है, ठीक है दोस्तों। तो ओप्पो का कोई भी डिवाइस है आपके पास, पहला कोड आपको डायल करके फाइव टाइम यहाँ पर आपको कॉलिंग करना है, ठीक है। सेकंड कोड आपको दे रहे हैं। सेकंड कोड में आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको मैसेज करना है, ठीक है। आपको हम बताते हैं कैसे मैसेज करना है। आपका मैसेज जो आपको मैसेज जैसे आप मैसेज करते हैं वो भी ऑप्शन आपका यहाँ पर आना चाहिए। तब तक आपका, जब तक आपका मैसेज ऑप्शन नहीं आता तो आपका हैंडसेट हो सकता है वो वर्क नहीं करे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सेम देखना है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है वीडियो को, कहीं भी बीच में स्किप नहीं देखना है, ये स्किप नहीं करना है, कंप्लीट देखना है। तो यहाँ पर ऑल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दो डॉट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपका मैसेज का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, इस कोड को मैसेज कर देना है, ठीक है। मैसेज वाला ऑप्शन में जैसे सेलेक्ट किए ये ऑटोमेटिक आपका मैसेज हो जाएगा। बस यहाँ पर दो कोड आपको यूज करना है ऑफलाइन मोड का। पहला कोड फाइव टाइम आपको कॉलिंग करना है, दूसरा कोड आपको मैसेज करना है। लेकिन ये दोनों कोड आपका अप्रैल 2023 में ही वर्क करेगा, ठीक है। उसके बाद स्टार आच एट डबल नाइन हाच करके इंजीनियर मोड को यहाँ पर ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग जो दोनों कोड यूज किए हैं वो दोनों कोड यहाँ पर हम लोग का सक्सेसफुल हुआ कि नहीं, चलिए चेक कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जीपीएस का ऑप्शन मिलेगा दो नंबर में, आपको सेलेक्ट करके दिखाते हैं और यहाँ पर हम लोग का जो कोड है उसको सक्सेसफुल करना है। तो जीपीएस में सेलेक्ट करते हैं, चलिए सेलेक्ट किए और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हम लोग का सक्सेसफुल हो चुका है, फाइल सक्सेसफुल हो चुका है नीचे में। इसका मतलब दोनों कोड हम लोग का हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, कहीं भी बीच में स्किप आपको नहीं करना है, आपका भी स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। कहीं भी वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिए, आप फ्री में घर बैठे अनलॉक कर सकते हैं। पहला स्टेप हम लोग का वर्क नहीं किया, चलिए सेकेंड स्टेप में हम लोग देख रहे हैं। तो रीसेट कंप्लीट यहाँ पर आपका सबसे लास्ट में ऑप्शन मिलेगा, अदर्स वाला का ऑप्शन में आने के बाद तो यहाँ पर रीसेट कंप्लीट में सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट किए तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट हम लोग का पास हो चुका है। जैसे आपका यहाँ पर पास हो जाएगा यहाँ पर आपका जो भी फ़ोटो, डॉक्यूमेंट्स, कॉन्टैक्ट नंबर जो भी रहेगा कुछ भी नहीं हटेगा। ओनली यहाँ पर आपका password lock remove हो चुका होगा, क्योंकि यहाँ पर पास हो चुका है। जैसे आपका पास हो जाता है तो यहाँ पर आपका रिमूव हो चुका होगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों होम की का आपको ऑप्शन मिलेगा बीच में, तो आपको सिंपल तरीके से होम की में प्रेस कर देना है। चलिए आपको दिखाते हैं प्रेस करके, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे में होम की का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर आपका पास लिखा हुआ होना चाहिए। उसके बाद होम की में प्रेस किए और देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हम लोग का हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। सेकंड स्टेप हंड्रेड परसेंट कोई भी डाटा डॉक्यूमेंट्स कुछ भी नहीं हटा और हम लोग का password lock remove हो चुका है। आपको कमेंट करके बताना है कि।